आप, आप आपके अलायंस ने तो मोहब्बत की दुकान खोल रखी है ना जी।
प्रतिष्ठित एंकर हैं। हाँ।
कैसी मोहब्बत है, आप टीएमसी के साथ मोहब्बत करके इनके साथ चुनाव लड़ना चाहते हैं विवेक श्रीवास्तव, चल सकते हैं आप जूही विश्वास जी के साथ दो कदम?
नहीं नहीं, मोहब्बत तो बिल्कुल है। देखिए, नहीं नहीं, I N D I A में सभी घटक दल हैं और सब अपने अपने तरीके से हैं। कुछ राज्यों में हो सकता है हम एक साथ ना भी लड़ें, फिर भी सब I N D I A में हैं।
बंगाल में क्या होगा बताइए विवेक जी।
कुछ अलायंसेस पोस्ट पोल होंगे, कुछ अलायंस प्री पोल होंगे। नहीं, बंगाल में ठीक है, अभी तो अप्रैल में चुनाव है, कुछ सरप्राइजेस रखी है ना, सब कुछ टेलीविजन पे ही आप आप जान लेंगे तो इतनी जल्दी क्या होगा। कांग्रेस ने आपको क्या बोला आज, कांग्रेस का क्या वक्तव्य आया है? उनका वक्तव्य आया है कि भाई टीएमसी भी I N D I का एक इंपॉर्टेंट घटक दल है, तो कौन किसके साथ रहेगा। लेकिन यह है कि वैमनस्य और वर्बल इनफाइटिंग नहीं, हम इकट्ठे हैं सभी लोग और आगे लड़ेंगे और सत्ता परिवर्तन भी होगा, ये भी आप देखेंगे। ये चाहे जनवरी 22 कर लें चाहे जनवरी 25 कर लें।
ठीक है, जूही जूही विश्वास जी लड़ेंगे विवेक श्रीवास्तव जी के साथ, लेफ्ट पार्टियों के साथ, जिनके खिलाफ आपने चौंतीस साल तक संघर्ष किया। मुझे याद है ममता दीदी की वो तस्वीर जब रॉयटर्स बिल्डिंग से उन्हें खींच के निकाल के मारा गया था।
जी दीपक दीपक जी, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपकी, आज ऐसे टॉपिक अपने रखे हैं। देखिए, ये बहुत दिन से इंडिया अलायंस में ये बात चल रहा था कि कब ये सीट शेयरिंग फाइनल होगा, लेकिन आज तक इतने दिन, इतना बैठक के बाद भी शेयरिंग फाइनल नहीं हुआ। तो ममता दीदी ने जिस बारे में बार बार एक ही बात बोल रही थी कि सीट शेयरिंग फाइनल कीजिए, अभी तक नहीं हुआ। दूसरी बात है, हम लोग चौंतीस साल बंगाल में सीपीएम के जो अपशासन है, इनको हटाने के लिए mamata बनर्जी ने अपने जी जान लगा दी। अगर mamata बनर्जी नहीं होती तो ये मुमकिन नहीं होती। उन, उस औरत ने जिन्होंने यहाँ से सीपीएम को हटाया चौंतीस साल संघर्ष के बाद, उनको प्रायोरिटी अगर दिया जाएगा इंडियन इंडिया जोट में, तो ये पॉसिबल नहीं है टीएमसी के लिए ऐसे जोट में रहना। हम लोग अकेले लड़ेंगे बंगाल में, ये बात दीदी ने साफ कर दिए है। जो होगा आफ्टर पोस्ट पोल वो तो देखा जाएगा, पोस्ट पोल हो जाए उसके बाद हम लोग निर्णय लेंगे, पार्टी निर्णय लेंगे कि आगे क्या करना है। फिलहाल 300 सीट कांग्रेस लड़े, हमको कोई आपत्ति नहीं है। बंगाल में बयालीस में बयालीस सीट तृणमूल कांग्रेस अकेले लड़ेंगे।
बयालीस के बयालीस, मतलब अब इंडिया में आप हैं भी और नहीं भी हैं।
हम अभी किसी गठबंधन में नहीं है दीपक जी, ये बात आज दीदी ने साफ कर दी है कि तृणमूल कांग्रेस यहाँ पर अकेले लड़ेंगे बंगाल में, हम कोई भी गठबंधन में नहीं है।
अब विवेक श्रीवास्तव जी, विवेक श्रीवास्तव, सुधांशु जी मैं आ रहा हूं एक मिनट आपके पास। बड़ी दिलचस्प बातचीत चल रही है लेफ्ट और टीएमसी के नेताओं में।
अगर
विवेक जी, उन्होंने क्या दिया, बंगाल में कोई सीट नहीं, क्या करेंगे आप? आप सोच रहे थे कि नौ सीटें मांग रही थी कांग्रेस, दो अपने खुद के लिए, सात आपके लिए।
नहीं नहीं, वो देखिए, वो आज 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 आपके
अब तो ये आप पर, अब आप दया नहीं करेंगी ममता, दया कोरबे ना, एटा चोलबे ना।
नहीं नहीं नहीं, कोई बात नहीं, कोई किस पे दया करे नहीं। देखिए देखिए, सभी सभी का अपना अपना मान सम्मान है। लेफ्ट एक सम्मानित घटक दल है, कांग्रेस एक सम्मानित घटक दल है, जितने भी I N D I A में हैं सबका सम्मान है। वर्बल इनफाइटिंग मीडिया के सामने, उसमें हमारा विश्वास नहीं है।
जो डिसीजन होते हैं पॉलिट ब्यूरो सेक्रेटेरिएट करता है, वो ऑफिशियली प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाता है, उसके बाद ही इस तरह के विषयों पे बोला जाना चाहिए। और हाँ, ये मैं जरूर कहूंगा सब साथ हैं और ये स्पीड ब्रेकर्स हैं, ये स्पीड ब्रेकर्स अप्रैल तक आएंगे। भाई जब तीन राज्यों का चुनाव हुआ था तो लगभग मान लिया गया था I.N.D.I.A खत्म हो गया, समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के श्री कमलनाथ नहीं बनी थी आपस में, उस वक्त एक गठबंधन नहीं हो पाया। हमारा राजस्थान में नहीं गठबंधन हो पाया था कांग्रेस से, लेफ्ट के, के, की सीटें भी अलग से लोग लड़े थे, जिसका खामियाजा भुगता सबने। तो अब यह है कि ये ये एक बड़ा अलायंस है, इसमें वैरायटी ऑफ पार्टीज हैं, अप्स एंड डाउन्स हैं, तो ये स्पीड ब्रेकर्स हैं, ये लगेंगे अभी, लेकिन फाइनल पिक्चर आप यकीन मानिए मार्च तक ही क्लियर हो पाएगी। अंत में तब तक बार्गेनिंग भी चलेगी, बातचीत भी चलेगी, आर्गुमेंट्स भी चलेंगे, सब चलेगा।
अच्छा, स्पीड ब्रेकर वैसे विवेक शास्त्री जी आपको पता है ना, अब हाईवे के अंदर आजकल जो एक्सप्रेस वे बनते हैं ना, उनमें स्पीड ब्रेकर नहीं होते हैं, वो सिर्फ टोल के आगे होते हैं, और ज्यादा स्पीड ब्रेकर में ब्रेक ना लगा पाए तो गाड़ी पलट जाती है विवेक भाई।
जी। स्पीड लिमिट फिर भी होती है सर, नहीं वेरिएबल स्पीड लिमिट फिर भी होती है।
सुधांशु त्रिवेदी जी, जूही जी आप कुछ कहना चाह रही हैं, मैं आपको बुलाऊंगा, लेकिन सुधांशु त्रिवेदी जी, ये इंडिया अलायंस टिकेगा, रहेगा, चलेगा
<laughs> नहीं नहीं, वेरिएबल स्पीड लिमिट फिर भी होती है जी।
मैं
कि खेला हो गया है? जी मैं आप, हाँ एक बात कह दीजिए जूही जी, कह दीजिए।
मैं सिर्फ एक बात, दीपक जी, मैं सिर्फ एक बात कहना, कहना चाहती हूँ बस। मैं, हम लोग तो स्पीड मांग रहे हैं, हम लोग तो तेजी से चलना चाहते हैं। इस अलायंस को सीट शेयरिंग फाइनल कीजिए, इतने बार ममता दीदी ने बोला है। स्पीड ब्रेकर हम नहीं है, स्पीड ब्रेकर वो पार्टी है जिन्होंने आज तक शेयर, सीट शेयरिंग को फाइनल नहीं कर पाए इतने बैठक के बाद। स्पीड ब्रेकर वो पार्टी है जिन्होंने इतने वर्ष भारतवर्ष में रा, राज किए हैं, सत्ता में थे, लेकिन आज भी एक नया यात्रा अगर पश्चिम बंगाल में होगा तो उनके लिए टीएमसी को कोई निमंत्रण पत्र अभी तक नहीं आया। जो कोalition में उनको बोलते हैं कि हम गठबंधन में है, उनको कम से कम एक निमंत्रण पत्र तो भेज दिया करो। तो ये एक ऑर्गेनाइज पार्टी का काम नहीं है। जो ऑर्गेनाइज पार्टी होते हैं वो अपने जोट जो है गठबंधन में है अपने साथियों को साथ में लेके चलते हैं, लेकिन कांग्रेस के साथ ऐसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। तो इसलिए दीदी को ये फोर्सफुली ये निर्णय लेना पड़ा आज।
ठीक है सुधांशु जी, इंडिया गठबंधन चलेगा, खत्म हो जाएगा, क्या क्या भविष्यवाणी है आपकी?
देखिए, पहले तो मैं भविष्यवाणी की बजाय भूतकाल की वाणी कहता हूं। भूत से वर्तमान तक आते आते इनके ऊपर वो मिसल लागू हो गई कि उजड़े दयार मांग के लाया था चार दिन, दो आरजू में कट गए दो इंतजार में। और चार मीटिंग हुई इनकी, चार में दो आरजू में निकल गई, दो इंतजार में निकल गई। और मैं याद दिलाना चाहता हूं दीपक जी, ये लोग हमसे पूछते थे रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे। वो तो तारीख निकल गई, भव्य प्राण प्रतिष्ठा हो गई, मगर इनकी सीट बंटवारे की तारीख नहीं पहुंच पा रही है। बड़ी मुश्किलों की बात है। और क्या करें, ममता जी भी कुछ हद तक सही समझ रही हैं। लेफ्ट और कांग्रेस का गठजोड़ ही नहीं हुआ है, कांग्रेस में लेफ्ट की आत्मा सवार हो गई है। इसीलिए आप देखिए कि तमाम कांग्रेस के लोग जिस प्रकार के बयानबाजी करते जा रहे हैं, वो किसी जमाने में सत्तर और अस्सी के दशक में लेफ्ट के नेता वो भाषा बोला करते थे जो कि कांग्रेस के नेता बोलने लगे हैं। और ये भी तो एक यथार्थ है कि ममता जी ने सत्ता तो लेफ्ट से छीनी थी, और वो कोई सामान्य सत्ता नहीं थी। भारत के इतिहास में सबसे लंबे समय तक कांग्रेस के बाद अगर किसी को एक राज्य में अनवरत राज्य करने का मौका मिला, क्योंकि कांग्रेस को भी 33 इयर्स किसी राज्य में नहीं मिला था, वो लेफ्ट को मिला। अब उसके बाद की जो स्थिति है तो ये दर्शाता है कि बाहर से कुछ और स्थिति है, अंदर से कुछ और है, जिसे हम कह सकते हैं कि अब अगर उन्होंने ऐलान कर दिया कि बयालीस सीटों पे वो लड़ेंगी, उसका कारण यह था कि वास्तविकता में हम बिल्कुल एक राजनीतिक बात कहता हूं दीपक जी, ये गठबंधन भाजपा से लड़ने के लिए थोड़ी था। ये मोदी जी की विराट शख्सियत के आगे तो कहीं कोई टिकता ही नहीं, सबको पता था। ये तो विपक्ष की स्पेस में अपनी हैसियत बनाने की कवायद थी कि भाई मैं विपक्ष का बड़ा नेता, ये बड़ी पार्टी है, वो बड़ी पार्टी। तो अब भाई कांग्रेस जो अपनी यात्रा उत्तर से दक्षिण तक निकाली, वो यात्रा भी मैंने कहा भाजपा के खिलाफ नहीं थी, जो पूरब से पश्चिम तक निकल रही वही भाजपा के खिलाफ नहीं है। ये सहयोगी दलों, इनके इंडी दल के गठबंधनों के खिलाफ है। भाई तुम अपनी औकात देख लो, कहां भाई मणिपुर से लेके गुजरात तक तुम, हम तो हैं हर जगह। तो अब जो सहयोगी दल है उनके मन में डर है, पंजाब में आम आदमी पार्टी के मन में डर है, और, और बंगाल में उन्होंने इनके मन में डर है कि भाई कहीं ये मेरा स्थान न ले जाएं।
आप भी कर लेते मणिपुर में, आपने तो कोई यात्रा नहीं निकाली मणिपुर में। नहीं नहीं, आप तो मणिपुर को भूल गए, कम से कम कम से कम यहाँ लोगों ने याद तो रखा।
तो मैं, अरे विवेक जी अपने अपने टर्न पे बोलेंगे तो बेहतर रहेगा। किसने क्या याद रखा, बहुत सारी चीजें हैं याद करने में, करोगे याद तो हर बात याद आएगी, गुजरते वक्त की हर दौर समझ आएगी।
नहीं नहीं, वो ठीक है सुधांशु जी, मैंने तो सिर्फ एक ही लाइन कही, मैंने कहा कृपा आप भी मणिपुर पे कृपा कर देते तो अच्छा रहता, कम से कम कोई पहुंचा तो मणिपुर।
मान्यवर मैं बहुत फैक्ट है, मान्यवर मणिपुर आप गए, मैं ये कहना चाहता हूं मणिपुर गए, मणिपुर सरकार के खिलाफ कोई नोटिस क्यों नहीं दिया आज तक, एक साल हो गए। मैं समझ नहीं पा रहा केंद्र सरकार के खिलाफ बयानबाजी होती, केंद्र सरकार के खिलाफ अविश्वास तक का प्रस्ताव आ जाता है, मगर मणिपुर सरकार के खिलाफ नहीं आ रहा है। यह राजनीति होती है कि मणिपुर को मुद्दा बनाकर देश भर में अपनी राजनीति सेकनी है।
आपने नहीं नहीं, आप आप
अगर मणिपुर के मुद्दे के ऊपर वास्तविक समस्या थी तो मणिपुर के ऊपर आपको अविश्वास प्रस्ताव लाना चाहिए था, नोटिस देना चाहिए था कि मणिपुर की सरकार के खिलाफ।
नहीं नहीं, तो आपने मणिपुर को मुद्दा बनने क्यों दिया? आपने मणिपुर को मुद्दा बनने क्यों दिया?
खैर अब हम इंडी गठबंधन की बात कर रहे हैं।
क्यों वायलेंस को कंटिन्यूएशन में अलाउ किया जैसे गुजरात में किया था?
अरे भाई आप अपने अपने
अच्छा विवेक श्रीवास्तव जी।
मान्यवर, आपको पता है कि मणिपुर की जनता को पता है किसके दौर में वायलेंस कितना हुआ था, कितना भयानक हुआ था, इसलिए उस विषय से हम अभी वर्तमान के विषय के ऊपर आते हैं।
जी बोलिए। ठीक, हाँ।
सबसे बड़ी बात मैं जानते हैं क्या कहना चाहता हूं दीपक जी, जब बंगाल का चुनाव हुआ था हम लोग के बारे में कहा गया था भाजपा हार गई, जबकि वास्तविकता में अगर हम देखें तो हम तो मुख्य विपक्षी दल के बन के उभरे थे।
हाँ।
लेफ्ट और कांग्रेस साफ हो गया था। केवल 2011 तक, यानी 12 साल पहले तक, अगर चाइना के बाद दुनिया में सबसे बड़ी आबादी थी जो लेफ्ट के रूल में थी, कम्युनिस्ट पार्टी के रूल में, जो लाल झंडे के नीचे थी, लाल सलाम के नीचे, तो वो वेस्ट बंगाल थी। वहां लाल रंग साफ हो गया, हरा साफ हो गया। आज लड़ाई इस बात की हो गई कि गाढ़ा भगवा बनाम हल्का भगवा, मतलब ममता जी भी चंडी पाठ करने लगी।
Zee News.